जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं इंडियन आर्मी के एग्जाम में आने वाले टॉप 15 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन है आपके एग्जाम में काफ़ी बार रिपीट हो चुके हैं, तो इसके लिए दोस्तों वीडियो को पूरा देखना और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करना। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, who is known as Punjab Kesari? Punjab Kesari किसे कहा जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं दोस्तों। तो पंजाब केसरी कहा जाता है दोस्तों लाला लाजपत राय के लिए। तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका जो है वो करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर टू, जॉन सैंडर्स की हत्या किसने की थी? Who killed John Saunders? यहाँ पर दोस्तों टाइपिंग मिस्टेक में सैंडर्स डबल हो गया है, तो आपको एक ही बार पढ़ना है इसको। जब मैं पीडीएफ अपलोड करूंगा Telegram Group में तो इसको ठीक कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन है दोस्तों कि जॉन सैंडर्स की हत्या किसने की थी? तो दोस्तों इनकी हत्या की थी भगत सिंह ने। तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, काफी बार आपके एग्जाम में रिपीट होता रहता है। Who was the first women governor of India? तो भारत की पहली महिला राज्यपाल थी दोस्तों सरोजनी नायडू, जो कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से और 2 मार्च उन्नीस सौ उनचास तक उत्तर प्रदेश की गवर्नर रही थी। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number four, Arjun award is related to which field? Arjun award किस क्षेत्र से संबंधित है? तो अर्जुन अवार्ड दिया जाता है दोस्तों आउटस्टैंडिंग स्पोर्ट्स पर्सन के लिए। तो ऑप्शन डी यहाँ पर आपका जो है वो सही आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number five, where is the headquarters of Indian army? भारतीय थल सेना का मुख्यालय कहाँ पर है? तो दोस्तों भारतीय थल सेना का मुख्यालय है नई दिल्ली में, यानी कि ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। दोस्तों इंडियन आर्मी से रिलेटेड इंडियन आर्मी के एग्जाम में एक ना एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है, चाहे वो इसकी कमांड हेडक्वार्टर सही, चाहे उसका जनरल, सीडीएस या फिर जो है वो आर्मी हेडक्वार्टर, ठीक है। तो इसके लिए आपको सभी को रट लेना है, सात कमांड के हेडक्वार्टर आपको याद कर लेना है। उसके बाद में आपके लिए इंडियन आर्मी का, उसके बाद में इनके जनरल और जो बड़े बड़े पदों पर हैं उनके जो है वो नाम याद कर लेने हैं। इसमें से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने के बहुत ज़्यादा चांस रहते हैं, ठीक है। चलिए अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number six, where is Hawa Mahal located? Hawa Mahal कहाँ पर स्थित है? तो हवा महल है दोस्तों जयपुर में। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, ठीक है, और क्वेश्चन नंबर सेवन है दोस्तों, in which year did C V Raman get the Nobel prize? C V Raman को किस वर्ष नोबेल पुरस्कार मिला था? तो दोस्तों सीवी रमन को फिजिक्स के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था और 1930 में, तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एट, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी है। तो मानव शरीर की दोस्तों जो सबसे छोटी हड्डी होती है वो कहाँ पर होती है? कान में, और उसका नाम कौन सा होता है? स्टेपीज। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया था? When was the environment protection act passed? तो दोस्तों पर्यावरण संरक्षण अधिनियम एक्ट जो पारित किया गया था वो पारित किया गया था दोस्तों 1986। तो ऑप्शन बी आपका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन, मानव आंख में किस प्रकार लेंस पाया जाता है? Which type of lens is present in human eyes? तो हमारी जो आंखें होती हैं उनमें किस टाइप का जो है वो लेंस पाया जाता है? तो हमारी आंखों में होता है दोस्तों उत्तल लेंस यानी कि कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर है। दोस्तों ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसी भी क्वेश्चन को आप हल्के में ना लें, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तभी मैं आपको लेकर आता हूँ आपके एग्जाम को ध्यान में रखते हुए। Total number of high courts presents in India is, Bharat में मौजूद उच्च न्यायालयों की कुल संख्या है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि एक आज मैं लिंक दूंगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में, जहां पर दोस्तों आपके लिए पता चलेगा। मैं एक वीडियो का लिंक दूंगा जिसमें मैंने इंडिया के सभी हाई कोर्ट्स का जो है वो बहुत ज़्यादा डिटेल में एक वीडियो बनाई गई है, तो उस वीडियो को आप जरूर देखें, ठीक है। आई बटन पर उसका लिंक आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों भारत के जो हाई कोर्ट हैं वो हैं यहाँ पर भारत में कितने टोटल पच्चीस, ठीक है। और सबसे ओल्डेस्ट हाई कोर्ट है दोस्तों जो अट्ठारह सौ बासठ में बना था कोलकाता हाई कोर्ट, और न्यूएस्ट हैं दोस्तों तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के दो हज़ार उन्नीस में, ठीक है। टोटल हाई कोर्ट कितने हैं? पच्चीस। चलिए अब चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, और आज का अगला क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आरटीआई, ठीक है। आरटीआई के बारे में आपने सुना होगा, फुल फॉर्म होती है राइट टू इन्फॉर्मेशन। क्वेश्चन है आपका right to information act passed in the year, तो जो आरटीआई एक्ट पास हुआ था वो कब हुआ था, यानी कि सूचना का अधिकार अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ। ऑप्शंस आपके सामने हैं दोस्तों। तो सूचना का अधिकार जो एक्ट था वो पारित हुआ था पंद्रह जून दो हज़ार पाँच के लिए, तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, तेरह नंबर क्वेश्चन है हमारा, After how many years of gap the Olympic Games are held? Olympic खेलों का आयोजन कितने वर्ष के अंतराल के बाद होता है? तो दोस्तों ओलंपिक खेलों का जो आयोजन होता है वो प्रत्येक चार वर्ष के बाद में होता है। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, लाला लाजपत राय की मृत्यु का कारण क्या था? तो ये जो आंदोलनों के नाम दिए गए हैं इनमें से कौन सा आंदोलन था जिसके वजह से जो है वो लाला लाजपत राय की मृत्यु हुई थी? आप सभी को पता है कि एक आंदोलन के दौरान लाठीचार्ज में उनके सर पे लाठी लगने से उनकी मृत्यु हो गई थी। तो दोस्तों वो कौन सा आंदोलन था? ठीक है, तो साइमन कमीशन वापस जाओ, ठीक है, साइमन कमीशन के टाइम पे उनके लिए जो है सिर में चोट लगने से उनकी मृत्यु हो गई थी। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, सरोजनी नायडू किस राज्य की राज्यपाल थी? दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया कि इंडिया की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? सरोजनी नायडू थी। और वही क्वेश्चन कराते हुए मैंने आपको बता दिया था कि भारत के उत्तर प्रदेश राज्य के राज, ये राज्यपाल रही थी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से दो मार्च उन्नीस सौ उनचास तक। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा, उत्तर प्रदेश। ठीक है, चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो की जो पीडीएफ होती है उसके आप डेली बेसिस पे डाउनलोड कर रहे होंगे। अगर आप डाउनलोड नहीं कर रहे हैं तो दोस्तों पीडीएफ के लिए डाउनलोड करने को जो लिंक है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, या फिर आप Telegram Channel पर हमारे चैनल को सर्च भी कर सकते हैं। Telegram Channel पर अगर आप सर्च करेंगे तो दोस्तों आपके लिए जो है वो हमारा Telegram Channel मिल जाएगा और आप वहाँ से बिल्कुल फ्री में जो है वो पीडीएफ फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो को फिनिश करने से पहले आपको बता दें कि ये हमारा whatsapp नंबर है दोस्तों, अगर आपके पास में कोई भी क्वेश्चन है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। और इंडियन आर्मी का किसी भी ट्रेड का आपके पास में कोई भी क्वेश्चन पेपर है तो आप हमें इस नंबर पे भेज सकते हैं। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।